आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा प्रश्न है, किसीमीटर सेतु में जबप्रतिरोधकS बराबर एक बारह दशमलव पाँच ओम हो तोसंतुलनबिंदुसिरेAसे उनचालीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर की लंबाई पर प्राप्तहोताहै। R का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। R प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। व्हीटस्टोन सेतु या मीटर सेतु में प्रतिरोधकों के संयोजन के लिए मोटी कॉपर की पत्तियाँ क्यों उपयोग में लाते हैं? ठीक है, दूसरा हमें दिया है कि बी में कि R तथा S को अंतर बदल करने पर उपरोक्त से, सेतु का संतुलन बिंदु ज्ञात कीजिए। और तीसरा क्या है, यदि संतुलन के, यदि सेतु के संतुलन की अवस्था में गैल्वेनोमीटर और सेल अंतर बदल कर दिया जाए तब क्या गैल्वेनोमीटर पे कोई धारा दर्शाएगा? ठीक है, तो ये हमें तीनों प्रश्न के उत्तर देने हैं। ठीक है, हमें क्या दिया गया है कि प्रतिरोधक जो S है हमारा वो कितना है, बारह दशमलव पाँच ओम। ठीक है, और संतुलन सिरे पर A पर, ठीक है, कितना है सेंटीमीटर की लंबाई है, जो ए जो हमारा तार है वो कितना है, उनचालीस दशमलव पाँच है। ठीक है, तो यहाँ पे मीटर सेतु, मीटर सेतु का सिद्धांत हम जानते हैं कि वो क्या करता है, मीट-, व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, तो अगर यहाँ पे हम ए पार्ट में देखें तो एल वन, ठीक है, ये हमारा क्या है, ये तो, ये जो पूरी दूरी है तार की एसी की वो क्या है, एल होती है। तो अगर हम यहाँ से यहाँ तक एल वन मान लें तो एक मीटर की तार हम लेते हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा, सौ माइनस एल वन। ठीक है, तो अगर एल वन हमें ज्ञात है उनचालीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, तो संतुलन की स्थिति में, संतुलन की स्थिति में तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, ए बी सी डी, ये क्या है, एक चतुर्भुज है। ठीक है, जैसा कि व्हीटस्टोन सेतु में हम लोग देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे उस तरह से यहाँ पे नहीं बनाया गया है, मतलब, अ, लेकिन ये ए बी सी डी क्या होता है हमारा चतुर्भुज होता है। ठीक है, और ये व्हीटस्टोन सेतु पे कार्य करते, व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पे कार्य करता है। तो संतुलन की स्थिति में क्या हो जाएगा हमारा, संलग्न भुजाओं का जो अनुपात का प्रतिरो-, प्रतिरोधों का अनुपात होगा वो दूसरे संलग्न भुजाओं के प्रतिरोध के अनुपात के बराबर होगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं आर बटा एस, आर क्या है प्रतिरोध है, एस क्या है, आर हमारा क्या है प्रतिरोध और एस भी क्या है हमारा प्रतिरोध। तो आर बटा एस बराबर क्या हो जाएगा, एल वन बटा सौ माइनस एल वन। ठीक है, तो यहाँ से आर बराबर क्या हो जाएगा हमारा, एस गुने एल वन बटा सौ माइनस एल वन। ठीक है, ये हमारा आ जाएगा, एस दिया हुआ है बारह दशमलव पाँच गुने उनचालीस दशमलव पाँच बटा साठ दशमलव पाँच। ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा आर बराबर आ जाएगा हमारा आठ दशमलव नौ ओम के बराबर। ठीक है, आर हमारा कितना आ गया, आठ दशमलव नौ के बराबर। एस हमें ज्ञात था, आर भी हमें ज्ञात हो गया। ठीक है, अब हमें दूसरे में क्या बोला जा रहा है, और क्या बोला जा रहा है कि आर का प्रतिरोध का ज्ञात कीजिए तो आर का प्रतिरोध हमने ज्ञात कर लिया, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि व्हीटस्टोन सेतुयामीटर सेतुमें प्रतिरोधकों के संयोजन के लिए, ठीक है, ये जो हमारे संयोजन के लिए ये जो पट्टी होती है ये हम कॉपर की क्यों यूज करते हैं, ठीक है। तो जैसा कि जानते हैं कि जो हमारा प्रतिरोध होता है वो क्या होता है, रो एल बाई ए, ठीक है, ये होता है हमारा विशिष्ट प्रतिरोध रो एल बाई ए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो कॉपर के लिए जो होती है रो भी क्या होती है, कम होती है और एल भी कम होती है, ठीक है। और लेकिन एल भी कम होती है और लेकिन इसका अगर ये एरिया देखें तो इन दोनों की अपेक्षा ये क्या होती है, अधिक होती है, जिसके कारण जो हमारा आर होता है ओवरऑल क्या हो जाता है, कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अतिरिक्त अतिरिक्त प्रतिरोध जो हमें होता है वो क्या होता है, हमें कम मिलता है, जो हमारा अतिरिक्त प्रतिरोध इसमें रहेगा ये कम होगा, तो इससे हमारी क्या होगी, जो रीडिंग हम लोग लेंगे गैल्वेनोमीटर से वो हमें क्या मिलेगी, अधिक शुद्ध मिलेगी, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, कॉपर की पत्तियों का यूज करते हैं, ठीक है। अब आते हैं बी पार्ट पे, तो आर तथा एस को अंतर बदल कर देने पर उपयुक्त सेतु का संतुलन ज्ञात कीजिए। तो अगर हम आर एस को अंतर बदल कर दें, मतलब आर के जगह पे एस दे दें और एस के जगह पे आर दे दें, ठीक है, कुछ इस तरह से, तो बदलने पर संतुलन बिंदु पर, परिवर्तित होगी, हो जाएंगे, ठीक है। तो संतुलन बिंदु क्या हो जाएगा अब हमारा L2 अगर हम देखें, ठीक है, बी पार्ट के लिए, तो आर एस को एस को अंतर बदल करने पे, ठीक है, क्या हो जाएगा हमारा संतुलन बिंदु जो होगा वो L2 बराबर क्या हो जाएगा, 100 माइनस एल वन, ठीक है। L2 क्या हो जाएगा हमारा 100 माइनस एल वन, क्योंकि हमें फिर से यहाँ पे जो ये हमारा है ये हमें क्या होगा कि ये अगर इसको बदलेंगे तो ये दूरी भी हमें प्रतिरोध बदलेंगे तो यहाँ पे जब हम स्लाइड करेंगे तो उसके लिए हमारा बिंदु भी क्या होगा, अलग प्राप्त होगा, संतुलन बिंदु। तो यहाँ पे हम निकालेंगे तो ये हमारा निकल के आ जाएगा L2 बराबर 100 घटाओ L1 कितना है हमारा, L1 हमें कितना दिया हुआ है यहाँ पे उनचालीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसको घटाएंगे उनचालीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो ये हमारा आ जाएगा साठ दशमलव पाँच, ठीक है, सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमें संतुलन बिंदु आर एस को बदल अंतर बदल कर देंगे तो हमें संतुलन कहाँ प्राप्त होगा, साठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर के दूरी पे एसी तार जो है, ठीक है। अब हमें तीसरा क्या बोला जा रहा है, यदि सेतु के संतुलन की अवस्था में गैल्वेनोमीटर और सेल का अंतर बदल कर दिया जाए, मतलब ये जो हमारा गैल्वेनोमीटर जी है वो किस सिरे पे लगा हुआ है, हमारा ए बी सी डी चतुर्भुज है, तो वो बी से डी पे लगा हुआ है और हमारा सेल ए से सी पे लगा हुआ है, ठीक है। तो ये इस तरह से हम अगर चतुर्भुज देखें तो इनको चतुर्भुज में हम ले, जैसे व्हीटस्टोन में लेते हैं तो बी डी सिरा में हमारा क्या लगा, बी डी सिरा क्या होगा, हमारा विकर्ण होगा, और ए सी सिरा भी क्या होगा, हमारा विकर्ण होगा, ठीक है। तो अगर संतुलन के बिंदु में अगर परिवर क्या होगा, परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि सेल तथा गैल्वेनोमीटर पे का जो चतुर्भुज है वो ए बी सी डी का विकर्ण होगा, और अगर इन दोनों को हम बदल भी दे तो हमारे धारा के मान में कोई अंतर नहीं होगा, ठीक है। क्या मतलब है इसका कि संतुलन जो होगी, संतुलन बिंदु परिवर्तित नहीं होगा, ठीक है। संतुलन बिंदु अगर परिवर्तित नहीं होगा तो इसके इसके लिए क्या हो जाएगा, क्योंकि ए बी सी डी में क्या है हमारा, ये जो हमारा बी डी है और ए सी क्या है, क्या है, विकर्ण है, ठीक है। तो अगर अंतर बदल भी कर दिया जाए तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, संतुलन की अवस्था में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। और तो गैल्वेनोमीटर में भी क्या होगा कि कोई अगर धारा हमें यहाँ पे नहीं दर्शाएगा, ठीक है। तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या Whatsapp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।